हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़कर है मैं सेक्याट्रिस्ट हिपनो थेरेपिस्ट सेक्सलोजिस्ट डिएडिक्शन स्पेशलिस्ट एक अनलपी ट्रेनर और एक कोच हूं अकुला में मैं प्रेक्टिस करता हूं कभी सारे लोग मेरे पास में आते हैं जंदे में बरकत नह से हो है एक सरवय अनुसार जो जो लोग नोकरी पे जाते हैं उनके पूछा मतलब सर्वीं करते ऑं कहीं करमेशार करकर काम करते हैं उनके पूछा कि आप नोकरी जाते हो उनका जवाब यह मिलता है कि तंखा मिलती है पैसा मिलता इतले नुख्री पे जाते है यह धन्दा भी किसको पूछा कि आप धन्दा क्यों करते हो तो पैसा कमाने के लिए घर चलाना पड़ता है पैसा मिलता है मतलब 95 पर से लोक तो यह जवाब देंगे कि मैं काम पर क्यों करने से लोगों को फायदा हो क्यों मैं पूछता हूं कि आप आपको पैसा कमाने का ठीक है आपको पैसा कैसे मिलेगा जो काम आप कर रहे है वह यदि काम आप अच्छी तरह से करते हो यदि लोगों को वह काम से फायदा होंगा यदि लोग वह काम से सुखी समाना नहीं होंगे तो फिर लोगों को फायदा जैना हो तो आपको अप्को हम संदा चलेगा ओफ करना क्या है कि उसका इंटेंचन है बेरा लोगों को तुम को कि लोगों को अच्छी हेल्थ देने का है अच्छा आरूग्य देने का है उसके लिए आप डॉक्टर बने अच्छा चोड़ो कि बहुत पैसा कमाने ठीक हरकत ने इसलिए डॉक्टर बने बहुत पैसा मिलेंगा कैसा जब आप ज्यादा से ज्यादा लोगों को अच्छा कि जादा कि जादा जादा सालों कुझा उनकी विमारी इच्छी करेंगे तो नयच्रें आपको जादा पैसा मिलेगा पैसा अब काम पर जाते हो तो आपके दिमाग करता हूँ कि मुझे पेड़ भरने का धंधा इसले करता हूँ कि पैसा कमाने का है तो इस सो और आपफी मजदूर काम कर रहे थे बहुत कड़ी धूप थी दोपर को दो बजे और वहां एक मजदूर को उसको पूछा कि आप जो सिर्के उपर फत्तर लेके जा रहे हैं तो वह क्यों जा रहे हैं मुझे मिलता है मजदूरी मिलती है इसलिए मैं सिर्कियों उपर फत्तर लेके जा रहा हूं और मंदिर का काम चले वहां फत्तर लेके पहुंचा रहा हूं ठीक है बोले अच्छा है बहुत अच्छा है दूसरे को पूचा कि वह आप सिर्कियों उपर भर दोपर को बारा बज़े इतने कड़ी धूप में यह क्या कर रहे हैं वह दिवाल हमको बानने के मंदिर की वह शाम तक नहीं बांदा तो हमारा ठेकेदार चिलाएगा तो मैं यह ओठतर लेके जा रह다 हूं हम कशा कर रहा हो है मपगवान कृषण का मंदिर बांने का काम कर रहा है जहां लोग आएंगे लोग बैठेंगे लोग पूजा करेंगे तो लोगों को मन. लोगों के मन को शांती मिले है हला है कि तीन्हों लोगों लाहर का मंदिर बादने के बाद में इसलिए काम कर रहा था तो पैसा सबी मिलता है पैसा किसको नहीं मिलता और पैसा होना ही है पैसा चाहिए है क्योंकि को कोई खरीद मेश हैं वाइक खरीदने कपड़े घरितना है खाणा खाना यहां तो पैसा तो लगए गई तो फिर आप सफल नहीं हो सकते इसलिघी जब कोई दो अगयों को उसके लिए जाता है कि बीए मैं जब जो कर रहा हूं जो भी मैं धंदा कर दो दंदा करने से लोगोंके जिवन में सफलता मिलेंगे, लोगोंका जीवन अच्छा हो जाएंगा, लोगोंको मैं सर्विस दे रहा हूँ, लोगोंके जिवन में फरक कर रहा हूँ, तो definitely उसका धंदा भी अच्छा होगा, उसके मन को भी शान्ती मिलेगी, धन्ता बहुत ज़्यादा होंगा और बहुत ज़्यादा पैसा भी आपको मिलेगा और पैसा मिलने के बाद में जो भी आपको पैसे से खरीदना है वो आप खरेश सकोंगे तो thank you very much, जो जो लोग इस तरह का आप से बात करेंगे किने में पैसा कमाने के लिए काम कर रहा हूँ, जरूर वो लोगों से ये वीडियो शेयर कीजेगा उनको पता चलेगा कि वो पैसे के लिए काम ने करेंगे, वो आज से काम करेंगे लोगों की जिवन में फरक डालने के लिए और उससे उनको जाएजा ज्यादा पैसा मिलेगा तो आपके संपर्ग में जो भी लोग आते और जो भी कोई बोलता है कि ने मुझे पैसे कमाना इसलिए मैं नोपरी पे जाता हूं इसलिए में काम पे जाता हूं तो उसको जरूर वीडियो शेयर कीजिएगा उनके जो में फरक पड़ेगा और हमारा एक समाज एक आदर्श समाज बनेगा यहां के सभी लोग ऐसा काम करेंगे कि वो कुछ तो भी बड़ा काम करना करके काम कर रहें ना कि सिर्फ पैसे कवाने के लिए काम कर रहें आपको वीडियो अच्छा लगा तो जरूर लाइक केज़ेगा शेर केज़ेगा थैंक यू